मैया मेरी सच्चियाँ जोतों वाली माता तेरी सदा ही जय। जय माता चंद्रघंटा की, जय माता की।
Hello everyone, Indian aroma kitchen में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज तीसरा नवरात्रा है, हैप्पी नवरात्रा टू you. आज का जो नवरात्रा है वो माँ हम चंद्रघंटा को अर्पित करते हैं। अब चंद्रघंटा जो है शक्ति का स्वरूप मानी गई हैं। कहते हैं उनकी दस भुजाओं के अंदर दस देवताओं की शक्ति थी। अब इसके पीछे एक छोटी सी कथा है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मुझे थोड़ी सी पता है कि कहा जाता है कि महिषासुर को अपनी बल और शक्ति के ऊपर बहुत ज़्यादा अभिमान हो गया था और उससे उन्होंने इतना आतंक मचाना शुरू कर दिया था कि धरती, आकाश, पाताल सब थर थर कांपने लगे थे। तो जब उन्होंने देवताओं को परेशान करना शुरू किया तो सारे देवता मिलकर जो है ब्रह्मा विष्णु महेश की शरण में गए और ब्रह्मा विष्णु महेश ने कहा कि हम तो उनके पास भी इसका कोई उपाय नहीं था, तो सब जाकर शिव जी के से मिले और तब सब देवताओं ने मिलकर शक्ति माँ का जो है रूप के आह्वान किया और माँ चंद्रघंटा जो है वो अपने रूप में आई। और वो कहते हैं कि उनको उनकी दस भुजाएं थीं और दस भुजाओं में सारे देवताओं ने अपने बल और शक्तियाँ और अस्त्र के रूप में उनको प्रदान की थी और जिससे वो उनके शक्तिशाली रूप बना और उन्होंने जाकर महिषासुर जैसे दानव का जो है वध किया। तो इससे क्या शिक्षा मिलती है? मुझे तो ये लगता है कि हमारे जो हमारा मन है ना, उसके अंदर भी हमारी बहुत उथल पुथल होती रहती है। हमारे मन में भी जो किसी के लिए कोई बुराई है, कोई अगर द्वेष है या कोई ईर्ष्या है या कोई दुर्भावना है, तो उसका हमारे को क्या करना चाहिए, उसको समाप्त कर देना चाहिए। और यही आज के दिन हमारा माँ के लिए असली प्रसाद होगा और माँ उसे ग्रहण करेंगी और हमें आशीर्वाद देंगी कि हम अपनी बुराइयों के ऊपर विजय पाएँ और अच्छाई के पथ के ऊपर चलें। तो बस यही एक, एक छोटे सा एक मेरे मन में बात आई जो मैंने आपके साथ शेयर की। आज का ज्ञान यहीं तक। तो चलिए अब Indian Aroma Kitchen में चलते हैं और चल के आज तीसरे नवरात्रि के ऊपर हम बनाते हैं
moongphali ki kadhi.
बहुत बढ़िया कढ़ी बनने वाली है। तो मेरे साथ किचन में चलिए और आप भी बनाइए मेरे साथ और मुझे बताइए आपकी कढ़ी कैसी बनी। और मुझे हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप लोगों को ये कढ़ी बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए मेरी रेसिपी को आप लोग भी बनाइए और कैसी बनी वो मुझे कमेंट करके बताइए। चलिए तो फिर चलते हैं किचन में।
और ये मेरे पास कढ़ी के सारे इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं जिसमें मैं कढ़ी भी बनाऊंगी और पकौड़े भी बनाऊंगी। तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा कुछ डाल दूंगी, आप वहां देख सकते हैं। और यहाँ मैंने क्या किया था, मैंने मूंगफली ले ली और उसका मैंने एक बिल्कुल फ़ाइन powdered बना लिया। आप देख सकते हैं इसमें कोई सा भी मोटा दाना नहीं है। तो मैंने बिल्कुल एक फ़ाइन powdered इसका बनाकर तैयार कर लिया है। और उसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दही। तो ये मेरा दही इसके अंदर आ जाएगा और हम इसको डालकर मिक्स कर देंगे। और बस इसको मिक्स करने के बाद हम हम इसमें डालेंगे सारे मसाले और बस इसके अंदर देखिए अब मैं अदरक डाल रही हूँ। तो मेरे पास एक से डेढ़ इंच का इधर अदरक का टुकड़ा था जो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और बस उसके बाद हम इसके अंदर हरी मिर्चें डाल देंगे। तो चार से पाँच हरी मिर्चें हैं जिनका मैंने पेस्ट बना लिया था और उसको मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। इससे taste बहुत ही बढ़िया आता है। तो मैंने इसके अंदर हरी मिर्च डाल दी है और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ काली मिर्च। काली मिर्च आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी डालना चाहते हैं, बट मैंने थोड़ा सा इसके अंदर आधा चम्मच के करीब डाल दिया है। और अब मैंने डाल दिया इसमें सेंधा नमक। सेंधा नमक भी आप अपने हिसाब से डालें, बट मैंने क्या किया था, मैंने एक चम्मच के करीब डाल दिया था। तो अब ये मेरा बन के तैयार हो गया है। और अब मैं क्या करूँगी, इसके अंदर ना पानी डालूँगी। और पानी कैसे डालूँगी मैं कि पानी मैं एक एक जो कप करके डालूँगी। तो अभी पहला कप मैं अभी एक डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी कि इसमें बिल्कुल लम्स ना रहें। फिर बाकी के जो दो कप पानी मैंने डालना है वो मैं इकट्ठे भी डाल सकती हूँ, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए दो कप पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया और बस ये मेरा जो कढ़ी का घोल है ये बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो बस इसके अंदर अब थोड़ा सा हमारी जाएगी चीनी। इसमें डेढ़ चम्मच मैंने चीनी डाली है और आप चाहें तो थोड़ा कम या ज़्यादा अपने taste के हिसाब से कर दें। तो ये मेरी पड़ के बिल्कुल तैयार हो गई है। और अब इधर जो आप देख रहे हैं वो मैं तैयारी कर रही हूँ पकौड़ियों की। तो पकौड़ों के लिए मैंने क्या किया था, मेरे पास दो आलू थे तो वो मैंने मैश कर लिए, अच्छे से तोड़ लिए हाथ से। कोशिश कीजिए कि उसमें बड़ी बड़ी मोटी मोटी गांठें ना रह जाएँ, मतलब बड़े बड़े पीस ना रह जाएँ, बस जितना आप मैश कर सकते हैं उतना कर लीजिए। तो ये मेरा अच्छे से मैश हो गया है। अब इसके अंदर हम थोड़े मसाले डाल देते हैं। इसमें अदरक डाली है, अदरक का taste बहुत बढ़िया आता है। और इसमें डाल दिए मैंने चार से पाँच हरी मिर्चें, क्योंकि व्रत का खाना थोड़ा सा चटपटा होता है तो खाना खाने में भी मज़ा आता है। और उसके बाद मैंने डाल दिया है दिल खोल के धनिया। धनिया मुझे बहुत पसंद है तो मैंने तो दो तीन टेबल स्पून भर के डाल दिया है। आप भी धनिया डालें। और अब डालिए इसके अंदर थोड़ा सा सेंधा नमक और बस। और अब इसके और अब इसके अंदर हम थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। थोड़ा सा अपने हिसाब से डालिए, जितना आपको चाहिए उस हिसाब से आप काली मिर्च का पाउडर इसके अंदर डाल दीजिए। और इसमें अब मैं तीन से चार चम्मच क्या डाल दूँगी तेल के। तेल डालने से क्या होगा कि हमारी जो पकौड़ियाँ हैं वो बहुत सॉफ्ट बनेंगी। तो तीन से चार चम्मच आप पकौड़ियों के इसके तेल के डाल दीजिए इसके अंदर। और अब हम इसके अंदर डालेंगे कुट्टू का आटा। आप कुट्टू के आटे से भी इसको बना सकते हैं या आप सिंगाड़े के आटे से भी इसको बना सकते हैं। मेरे पास कुट्टू का आटा अवेलेबल था तो मैंने वो डाल दिया है। आधा कटोरी मैंने कुट्टू का आटा इसके अंदर डाल दिया है और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। और इसमें पानी जो डालें ना बहुत ज़्यादा मत डालिए। आप देख रहे हैं मैं टेबल स्पून से पानी डाल रही हूँ, तो आप भी एक एक टेबल स्पून करके डालें। और बिल्कुल हाथ से जैसे आप पकौड़ी डालें और इजीली वो डल जाए उसके अंदर, बस वैसे ही आपको डालनी है। तो वही मिक्सचर आपको तैयार करना है। तो वो मैं मिक्सचर देखिए तैयार कर रही हूँ। मुझे लग रहा है अभी थोड़ा सा एक जो चम्मच है वो मुझे आटे पानी का और डालना पड़ेगा, तो वो भी मैंने डाल दिया है। और देखिए बनके मेरा बहुत अच्छा सा तैयार हो गया है। और बस इसको हम तोड़ कर देख लेंगे। और उधर एक पैन के अंदर हम क्या करेंगे, Oil गर्म होने के लिए रख देंगे। ये देखिए मेरा Oil गर्म हो गया है। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पीस डालकर देखा और इमीडिएटली जैसे थर्टी सेकेंड्स के लिए में ही आपका अगर पीस जो आपने डाला ट्राई करने के लिए ऊपर आ जाता है, इसका मतलब आपका जो Oil है वो परफेक्टली गर्म हो गया है और बस इसके अंदर मैंने अपने छोटे छोटे पकौड़े तोड़ लिए और उसे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक जो है फ्राई करके एक एब्जॉर्बेंट पेपर के ऊपर निकाल लिया है। तो अब हमारे ये पकौड़े बिल्कुल बन के तैयार हो गए हैं और ये पकौड़े आप चाहें तो पहले भी बना कर रख सकते हैं, आप चाहें तो इनको फ्रीज़ भी कर सकते हैं और जब आपका मन करे आप कढ़ी का लपटा बनाइए और बस पकौड़े डालिए और कढ़ी आपकी तैयार है। तो इधर अब हम कढ़ी की तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए मैंने पैन के अंदर असली घी लिया, उसमें डाला थोड़ा सा ज़ीरा और अब डाल दी मैंने हींग और इनको डाल के दो सेकंड के लिए मैं बस सौटे करूँगी कि थोड़ा सा उसका कलर चेंज हो जाए और उसके बाद हम डाल देंगे थोड़ी सी सरसों। ये पूरा ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिए नहीं तो कोई बात नहीं, बट मैंने वन फोर्थ टी स्पून के करीब सरसों डाल दी है, उससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आया है। और अब मैंने इसके अंदर डाल दिए हरी मिर्चें, दो हरी मिर्चों को मैंने बीच में से तोड़ के डाल दिया था। इससे क्या होता है, जब इस टाइम हरी मिर्चें डाली जाती हैं ना तो उसका फ्लेवर बरकरार रहता है और जो उसकी तेज़ी होती है वो ख़त्म हो जाती है। और साथ में डालिए थोड़ा सा करी पत्ता, जैसे मैंने इसके अंदर डाला है, और करी पत्ता डाल के इसको थोड़ा सा हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद डालिए आप धनिया। मैं हमेशा धनिया जब Oil या किसी घी में उसको फ्राई करती हूँ ना मसाले, थोड़ा धनिया ज़रूर डालती हूँ, उससे मुझे उसके फ्लेवर्स बहुत बढ़िया लगते हैं। तो आप भी इस टाइम डाल डाल सकते हैं जैसे मैंने डाला है। और बस इसको दो मिनट के लिए हम तड़के को फ्राई करेंगे। और अब हमने जो मिक्सचर बना के रखा था दही और मूंगफली का, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। अच्छा, एक बात आपको बताती हूँ कि ये जो कढ़ी है ना, इसको हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं होता, क्योंकि इसमें हमने कोई आटा नहीं डाला, ना इसमें बेसन है ना कोई और आटा है, तो इसको पकने में टाइम नहीं मिल लगता। तो बस पाँच मिनट एक बार Boiled हो, उसके बाद पाँच मिनट तक इसको आप Boiled होने दीजिए और आपकी कढ़ी बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगी।
और यहाँ घी, मिर्च और जो आप काली मिर्च देख रहे हैं, ये फाइनल तड़के के लिए हैं। और इधर पाँच मिनट हो चुके हैं हमारी कढ़ी को पकते हुए और हमारी कढ़ी पक चुकी है। और बस अब इसके अंदर हम कुछ पकौड़ियाँ डाल देंगे। अच्छा, पकौड़ियाँ ना आप सारी इकट्ठी ना डालिए, जितनी आपको ज़रूरत है उसी हिसाब से डालें, नहीं तो क्या होता है पकौड़ी बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। तो बस ये देखिए, मैंने एक बड़ी सुंदर सी मेरे पास कढ़ाई थी, उसमें मैंने सारी पकौड़ी और कढ़ी डाल दी है और फाइनल तड़का ऊपर से दे देते हैं, एक अलग ही taste आ जाएगा आपकी kadhi के अंदर। तो बस उसके लिए मैंने असली घी ले लिया था, उसमें थोड़ा सा ज़ीरा डाला, दो चार हरी मिर्चें मैंने और डाल दी हैं इसके अंदर और थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दूँगी। आप चाहें तो लाल मिर्च अगर आप व्रत में खाते हैं तो उसका पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी मैंने डाली है इसमें काली मिर्च, आप चाहें तो काली मिर्च जो साबुत होती है ना वो भी डाल दें, तो उससे भी बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। तो आप कुछ भी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और बस ये तड़का अब हम अपनी फ़ाइनल डिश के ऊपर डाल देंगे और बस फिर देखिए क्या आप इसकी वाहवाही लूटेंगे जब आप इसको सर्व करेंगे। तो देखिए अब हमारी बन के तैयार हो गई है। और इस कढ़ी को आप या तो समा के चावल के साथ खा सकते हैं या फिर आप आ, कुट्टू सिंगारे की पूरी के साथ या पराठे के साथ खा सकते हैं या कुट्टू की जो आप पकौड़ियाँ बनती हैं उसके साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए फिर इसको बनाइए, ऊपर से डालिए थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ी सी अदरक और बस ये सर्विंग के लिए बिल्कुल तैयार है। देखिए क्या बढ़िया हमारी टेम्पटिंग कढ़ी बन के तैयार हुई है। आप भी इस रेसिपी को बनाइए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चलिए तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then bye.